फैंसर नाडा हफीज ने सातमी नेदी प्रेग्नेंसी दुरान उलम्पिक दे विच लिया हिस्सा उलम्पिक खेड़ा विचे हिस्सा लेना हर अथलीट दा सुपना हुंदा है येकर तो उन्हों इस विच मैडल मिलदा है ताँ खुशी होर भी जादा दुबनी हो जान दी है पैरिस उलम्पिक के उत्ते पूरी दुनिया ने नजर बनाई हुई है इस दुरान अजेहेची कई तरा अधिया कहानियां भी सामनी आ रिया हन उन्हेक वड़ा खुलासा होया है थी एक अथलीट ने गरपती होंदे बावजूद खेटां दे इस मा कुम्ब विचे हिस्सा लया है उस खिडारी दी कहानी निसाबनू पावु कर दिता है दस दी की मिसर दी तलवार बाज नादा हफीज ने खुलासा किता है कि उसने सत्मी नेदी गरवती होंदे बावजूद अलम्पिक खेटां विचे हिस्सा लया सी मिसर दी तलवारवाज नादा हफेज कोल सोंबार नू अलंपिक विच मैला सैंबर इवेंट विच अपनी पहली जितदर्ज किती और अगले राउंड च दखनी को रिया दी जियोन हे जोग तो हार गई सी सब्सक्रावाज नादा पेज ने जिस्या की अलंपिक विच मैला सैंबर इवेंट विच अपनी पहली जितदर्ज करन तो वाद जिशन वनोंदा दोरा कारन सी क्योंकि ओ सातमी नादी गरब पती होंदे बावजूद यही अपलवद्धी हासल किती नादा ने शोचल मीडिया दे लिख्या कि मैं एक छोटे अलंपियन नू नाल लाके खेड़ रही हाँ नादा ने अग्गे किया कि यहीं मेरे ते मेरे बच्चे ली श्री रिकते पावना तमक चनोती सी दाजी की नादा तेन वार दी अलंपियन है अधि उसने दोज़ार उन्नी अफ्रीक की गेड़ा विच्च सोने दा तगमा जित्या सी प्री कौर्टर विच पॉच्चा अलंपिक विच उसदा सरबोतम परदश्चन है जिकर जो गया कि 26 साला नादा ने अपने तीजे अलंपिक विच हिस्सा लेंदेयां अमरिका दे विशप नंबर 10 एली जंबेव टारटा कोबास के नूँ 15-13 नाल हराया अते Grand Palace विच राउंड ओफ 16 विच दखनी को रिया दी जिवन है जोंग तो 15-17 नल हार गी अगली खवर है अमरिका विच तेलकू विद्यार्थी नूँ 12 साल दी होई सजा सिवकत राज अमरीका विच 32 साल ते तेलगू विद्यार थी नू एक नावालग नू गैर कान ने जंसी कतीविदी विच शामल करन दी कोशिश करन दी दोश विच किरफतार किता गया सी वेरवे तो मिनी जानकारी मताविक तेलगू नौजवान वद्यार थी बीजे ते सिवकत राज अमरीका गया सी उसने जासुस नू उसलील तस्वीरा आते वीडियो विपेज जे जिसने अपने आपनो एक लड़की वजो पेश किता मुल्जम ने लड़की नू लगातार मिरनली के आते आखरकार उना ने अमरिका दे फैंसलवेनिया दे एरी कौाटी विच मिल्क रिक टाउन्सिप दे एक पार्क विच मीटिंग किती पार्क विच पहुंचन दो वाद उसनू तरंत किरफतार कार लिया गया अते उसनू पता लगया कि जिस कोडी नाल हो गलवाद कार रहा सी ओह एक गुप्त जासुस सी मावले दी जांच कारना ते सोचल मीडिया ते अंडरकावर एजेंट नाल पार्टी तेलगो मुल्जम दी गलवाद दी जांच कारन ते हिक संगी अदाल्त ने उसनू 12 साल कैद दी सज़ा सुनाई एमपी सर्वजीत खालसा ने कोई नूर हीरा पार्ट विच बापस नाल ले ओन दी दिती सला हमरी सर पहुंचे फ्रीद कोड तो संसद मेंबर सर्वजीत खालसा ने मुड़ा आठ्या की पंजाब विच नमी स्यासी पार्टी दा गठन किता जावेगा पर एही स्यासी पार्टी संसद मेंबर हमरीत पाल सिंग दे जेल तो बार उन तो बाद ही बनाई जावेगी ओ आजे थे श्री हर्मंदर साही वेखे मत्था टिकन पुझे सान, मरहूम अकाली आगू मौन सिंग तूड़ दी, बरसी विच शामिल हो लिपुझे सर्पजी सिंग खालसा ने क्या कि पंजाब विच नमी सिखी स्यासी पार्टी दा गठन किता जावेगा, श्रॉम्ली कमेट पत्रकारा वलों कोई नूर हीरा आते, महाराजा रंजी सिंग दी गड़ी पार्ट ले उन समंदी जदों उनना नुस वाल गिता गया, ता उनना ने क्या अजे कोई नूर पार्ट नहीं ओना चींदा, खालसा ने महाराजा रंजी सिंग दी गड़ी आते, कोई नूर हीरा प पार्त बापस ना ले उन्दी स्ला दिती है उनने अग्य किया कि जेकर एही चीज़ां बापस आवी जान दिया हन ताही किस्दे को लुरेंगियां अखेर च उनने कि जाता है ना चीज़ां नुस रॉमनिक मैटी ही बापस लिया वी दाजी कि इस वारे पार्त देरा स्ट्री पुरलेख विच दस्या गया है कि मारा जरन जी सिंग कोई नूर नूर दिवाली दुशेरे यते बड़े ते वहां रामों के अपनी बाप विच बान के निकल दे सन जोनों भी कोई बरतान वी अफसर उनने दरवार विच ओंदा सी ताह उसनों एही हीरा खास दोरते दिखा जान दा सी जोनों भी ओं मुल्तान पेशावर जा दुजी शहरां दोरे थे जान दे सन कोई नूर उनना दिन आल जान दा सी